Hello everyone, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज जो मैं आपके लिए वीडियो कंटेंट लाया हूँ United Spirits share latest news stock to buy now. हमने सैटरडे के दिन पे देखा इस पर्टिकुलर कंपनी ने अपने Q1 numbers declare किए। कंपनी के नंबर्स काफ़ी इंप्रूव हुए हैं। कंपनी लॉसेज में से अगर पिछले साल का हम जून का रिजल्ट देखें तो कंपनी लॉस में थी, इस बार कंपनी प्रॉफिट में आ चुकी है और आने वाला समय इस कंपनी का बहुत ही अच्छा होने वाला है। क्वार्टर टू क्वार्टर थ्री के नंबर्स भी बहुत ही बेहतरीन आएंगे। इस स्टॉक को अपने रेडार में रखिए। काफ़ी कंसोलिडेशन के बाद ये स्टॉक वापस एक बार अच्छे रिजल्ट्स के साथ ऊपर की तरफ आ रहा है। आज के दिन पे हमने देखा प्रॉफिट बुकिंग आई थी इस पर्टिकुलर स्टॉक में, 690 पे ओपन हुआ था और 650 के आसपास पूरे दिन कंसोलिडेशन होके करीबन 3% ये स्टॉक डाउन हुआ है। लेकिन आने वाला जो इसका पर्टिकुलर जो RETURNS PERCENTAGE है आने वाले क्वार्टर का, वो बहुत ही बेहतरीन होने वाला है। तो इस स्टॉक पे नज़र रखिए, अपने वॉच लिस्ट में इस स्टॉक को ऐड कीजिए और जितना हो सके इसमें पीरियोडिक इनकम जनरेशन करने की कोशिश कीजिए कि ये हाई बीटा स्टॉक है। पीरियोडिक इनकम जनरेशन इस पर्टिकुलर स्टॉक में बहुत ही अच्छे से आप कर सकते हैं, जैसे टाटा केमिकल में हम करते हैं या फिर सन फार्मा में हम करते हैं, उसी तरीके से यहाँ पे भी पीरियोडिक इनकम जनरेशन करने का एक बेहतरीन मौका है। तो इस स्टॉक को सबसे पहले समझिए, इस रिजल्ट्स को समझिए, स्टॉक के इंपॉर्टेंस को समझिए और उसके लिए आपको वीडियो एंड तक देखना होगा। और अगर इस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, ताकि आपका जो पोर्टफोलियो और प्रॉफिटेबल हो सके। तो चलिए सबसे पहले वीडियो की शुरुआत में नए सब्सक्राइबर्स को अपने बारे में कुछ बताना चाहूँगा। मैं एक सेबी रजिस्टर्ड ऑथराइज पर्सन हूँ since 2007, associated with one of the top most broking firms in India, financial consultant, investment advisor, mutual fund manager, SIP manager, advisory products है काफ़ी सारे हमारे कंपनी के, और हमारी कंपनी पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विसेज भी प्रोवाइड करती है क्लाइंट्स के लिए। सबसे पहले Q1 numbers पे नज़र डालते हैं। Q1 numbers exactly कैसे आए हैं सबसे पहले वो देखते हैं, और उसके लिए सबसे पहले इनकम पे देखना पड़ेगा कि कंपनी ने इनकम कितना जनरेट किया है। पिछले साल का अगर इनकम देखें तो कंपनी का था करीबन, यहाँ पे जितने भी फिगर्स है वो सबसे पहले फिगर्स को समझ लीजिए, रुपीज़ इन मिलियंस है फिगर्स ये। तो पिछले साल का जो फिगर था वो था 38,259 एज पर जून 20, और अगर जून 21 की बात करें तो फिगर है यहाँ पे 61,763, यानी ऑलमोस्ट यहाँ पे 38,7259 का हो चुका है 61,763, यानी ऑलमोस्ट यहाँ पे मोर कह सकते हैं डबल के आसपास यहाँ पे इनकम जनरेट हुआ है in in a span of 1 year. तो ईयर ऑन ईयर बेसिस देखिए तो कंपनी ने अच्छा रिजल्ट यहाँ पे इंप्रूव किया in terms of income generation. Expenses की बात करें, एक्सपेंसेस पिछले साल अगर हम देखें एज पर जून 20 तो एक्सपेंसेस थे 40,420 के आसपास, और इस बार अगर एक्सपेंसेस देखें तो 60,797 के आसपास। पिछले साल इनकम थी 38,000 के आसपास, एक्सपेंसेस थे 40,000, यानी कंपनी क्लियरली वहाँ पे लॉस में थी। लेकिन इस बार कंपनी का इनकम है 61 के आसपास और जो एक्सपेंसेस है वो 60 के आसपास है। तो यहाँ पे क्लियर कट दिख रहा है कि एक्सपेंसेस को यहाँ पे कंट्रोल में रखा गया और उसी वजह से कंपनी प्रॉफिट में आई है ये बार। प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें तो पिछले साल कंपनी लॉस में थी, जो लॉस था वो था 2161 के आसपास, और इस साल अगर हम देखें तो कंपनी को प्रॉफिट हुआ है 966 के आसपास। पिछले साल अगर टोटल नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट पिछले साल था ही नहीं, नेट लॉस था वो था 2915 के आसपास, और इस बार नेट प्रॉफिट आया है 513 के आसपास। तो बाय डिफ़ॉल्ट ये यहाँ पे अच्छा कह सकते हैं प्रॉफिट हुआ है, नेट प्रॉफिट हुआ है, और इसके चलते हुए आने वाले क्वार्टर टू और क्वार्टर थ्री के नंबर्स इंप्रूवमेंट के साथ आएंगे, वो एक्सपेक्टेशंस मार्केट में चल रहे हैं इस पर्टिकुलर स्टॉक के लिए, और उसके चलते ये स्टॉक में आप पीरियोडिक इनकम जनरेट कर सकते हैं, साथ ही में short term to medium term income भी जनरेट कर सकते हैं इस लेवल पे इन्वेस्ट करके। ईपीएस जो पिछले टाइम था वो था नेगेटिव 3.40, इस बार पॉजिटिव 0.78। तो ईपीएस में काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट हुआ है, नेगेटिव 3.40 से डायरेक्टली 0.78 के आसपास ईपीएस आ चुका है। अगर कल फ्राइडे के दिन का क्लोजिंग देखें तो 683 के आसपास था, और आज का अगर हम क्लोजिंग देखें तो करीबन 650 के आसपास है। निफ्टी के साथ अगर पिछले एक साल का परफॉर्मेंस देखें तो एज कंपेयर टू निफ्टी इसने नेगेटिव 29% का रिटर्न दिया है, तो काफ़ी कंसोलिडेट हुआ है ये स्टॉक, काफ़ी पिट चुका है due to last year loss. लेकिन इस बार जो क्वार्टर वन में प्रॉफिट किया है कंपनी ने, उसके चलते हुए यहाँ पे जो RETURNS PERCENTAGE आने वाले सिक्स टू ट्वेल्व मंथ्स का वो काफ़ी अच्छा होने वाला है। मार्केट कैपिटलाइजेशन देखें तो करीबन 49,662 के आसपास है, ऑलमोस्ट 50,000 करोड़ के आसपास मार्केट कैपिटलाइजेशन है, और उस हिसाब से यहाँ पे भी वॉल्यूम्स अच्छे जनरेट हो रहे हैं। म्यूचुअल फंड की बात करें, mutual fund data for the June month, यानी June month में अगर हम देखें तो 33 mutual fund companies have bought and 29 mutual fund companies have sold with a difference of 6,77,000, यानी ऑलमोस्ट 7 लाख शेयर्स का इन एंड आउट हुआ है between 33 mutual fund companies buying and 29 mutual fund companies selling in the month of June. तो म्यूचुअल फंड कंपनीज के रेडार में भी ये स्टॉक बाय दिख रहा है। यहाँ पे RETURNS PERCENTAGE अगर देखें तो पिछले एक महीने में करीबन 3% का रिटर्न है, पिछले 3 महीने में 31% का रिटर्न, 6 मंथ्स में 9% का रिटर्न, यानी पिछले 3 महीने में ये ट्रेंडिंग ज़्यादा चल रहा है ये स्टॉक। एक साल में सिर्फ 12% का रिटर्न है, 3 साल में 18% का रिटर्न, 5 साल में 42% का रिटर्न है, और अगर 10 साल में देखें तो 232% का रिटर्न। तो जितने भी पैरामीटर्स हैं in terms of duration of RETURNS PERCENTAGE सभी में पॉजिटिव रिटर्न दिया है। एक्सक्लूसिव रिटर्न अगर हम कह सकते हैं तो 10 साल का जो ड्यूरेशन है वहाँ पे 232 रिटर्न्स, 5 साल में 42% का रिटर्न। लेकिन सबसे मोस्ट अट्रैक्टिव इस समय जो स्टॉक का लग रहा है वो पिछले 3 महीने का रिटर्न है, वो है 30%, यानी बहुत ही अच्छा रिजल्ट दिया है, बहुत ही अच्छा RETURNS PERCENTAGE दिया है पिछले 3 महीने में।
लेवल्स की बात करें तो 65 के आसपास यहाँ पे आरएसआई चल रहा है, यानी ऑलमोस्ट मिड रेंज पे ये इस समय है। एम एफ I 81 के आसपास, यानी एम एफ I के अगर कंपेयर करें तो ओवरबॉट सिचुएशन दिख रहा है। उसके चलते हुए यहाँ आज टेक्निकली करेक्शन आया था। फ्राइडे के दिन पे देखें तो एम एफ I eighty one था, लेकिन आज एम एफ I drop हुआ है क्योंकि करीबन तीन साढ़े तीन परसेंट का यहाँ पे स्टॉक में करेक्शन आया है। और इस करेक्शन का आप फ़ायदा उठाइए इस स्टॉक में। साथ ही में ग्लेनमार्क में भी हम देख रहे हैं पिछले दो दिन से काफ़ी सारा करेक्शन आ रहा है, तो ये दोनों स्टॉक्स अपने वॉच लिस्ट में रखिए। एस एम ए लेवल से इस समय thirty day S M A six sixty one के आसपास चल रहा है, fifty day S M A six thirty seven के आसपास चल रहा है, हंड्रेड डे फाइव एटी एट और two hundred day five seventy seven. Thirty day S M A six sixty one जो आज ऑलरेडी उसके नीचे क्लोजिंग दिया है, और fifty day S M A six thirty seven यानी थर्टी और फिफ्टी डे एस एम ए के आसपास ये स्टॉक आ रहा है, तब जाके आप इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। प्राइस एंड वॉल्यूम डेटा देखें तो फ्राइडे के दिन का वॉल्यूम था थर्टी फोर लैक्स का, जिसमें से नौ लाख की डिलीवरी क्वांटिटी थी। उसके पहले थर्सडे का वॉल्यूम देखें तो एटीन लैक्स का टोटल ट्रेडिंग वॉल्यूम था, जिसमें से सिक्स लैक्स की डिलीवरी। एक वीक का देखें तो करीबन तेईस लाख का डिलीवरी ट्रेडिंग वॉल्यूम है, जिसमें से छः लाख की डिलीवरी क्वांटिटी देखी गई है। और अगर एक मंथ का एवरेज देखें तो करीबन चौबीस लाख का ट्रेडिंग वॉल्यूम है, जिसमें से बारह लाख की डिलीवरी क्वांटिटी देखी गई है। शेयर होल्डिंग पैटर्न प्रमोटर्स के पास 56 परसेंट के आसपास है। एफ I S की बात करें तो 18.98 यानी ऑलमोस्ट 19 परसेंट के आसपास है। D I S nine point nine four again ten percent के आसपास और पब्लिक होल्डिंग्स 14.22 यानी well diversified share holding pattern और उसके चलते हुए ये स्टॉक में आपको अच्छे से इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। पिछले पाँच दिन का चार्ट पैटर्न देखें तो पाँच दिन में इसका जो बॉटम था 649 का था, वहाँ से ये 683 तक गया था फ्राइडे के दिन पे, और वहाँ से नीचे की तरफ ये स्टॉक फिर से आज करीबन 650 का क्लोजिंग दिया है। पिछले तीन महीने का देखिए पैटर्न तो पिछले तीन महीने में 640 से लेके 660 ये जो बीस रुपये का रेंज है उसके बीच में ये कंसोलिडेट किया है। काफ़ी सारा कंसोलिडेशन ये स्टॉक ने किया और Q1 numbers के चलते हुए टेक्निकल बेसिस पे आज करेक्शन हमने देखा, लेकिन फिर से एक बार बाउंस बैक यहाँ पे 100% होने के चांसेस है। तीन महीने का चार्ट पैटर्न देखें तो तीन महीने पहले ये स्टॉक करीबन 511 के आसपास था, जो आज हम देख रहे हैं साढ़े छः सौ के आसपास आ गया है। तो तीन महीने में काफ़ी बढ़िया रिटर्न दिया है और वही RETURNS PERCENTAGE में हम देख रहे थे और उसके चलते हुए ये स्टॉक काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स के रेडार में फिर से एक बार आ चुका है। आशा करता हूँ आज का जो वीडियो आपको पसंद आया रहेगा। आपके स्क्रीन पे आपको मेरा मोबाइल नंबर, मेरा ईमेल आईडी, मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फ्लैश हो रहे हैं, साथ ही में मेरे वेबसाइट का नाम फ्लैश हो रहा है। अगर आपको इक्विटी में, कमोडिटीज़ में, करेंसी में किसी भी सेगमेंट में इन्वेस्टमेंट करना है या फिर ट्रेडिंग लेना है या फिर ट्रेडिंग करना है तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। साथ ही में एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो के लिए कोई कंसल्टेशन कोचिंग की जरूरत है, वेबसाइट पे लॉगिन कीजिए, कंसल्टेशन कोचिंग बुक कीजिए। एग्जैक्टली आपको आपके हर एक प्रॉब्लम का उस कंसल्टेशन कोचिंग में सॉल्यूशन मिल जाएगा।
और एवरी संडे कल के दिन पे हमने एक क्यू एन ए सेशन रखा था दोपहर को तीन बजे यूट्यूब लाइव पे, काफ़ी सारे लोग उससे जुड़े, काफ़ी सारे क्वेरी सॉल्व हुए थे। जितना हो सके मैंने हर एक क्वेश्चंस के आंसर देने की कोशिश की उस 45 मिनट्स के ड्यूरेशन में। और अब एवरी संडे हम दोपहर को तीन बजे यूट्यूब लाइव पे ज्वाइंट होंगे। आप अपने क्वेरीज, जो भी अपने स्टॉक रिलेटेड क्वेरीज है उसमें पूछ सकते हैं। पोर्टफोलियो कंस्ट्रक्शन या पोर्टफोलियो मैनेजमेंट के लिए कोई क्वेरी है तो वेबसाइट पे लॉगिन कीजिए, कंसल्टेशन कोचिंग बुक कीजिए। Thank you.